अपने आपको जो लोग जन्नाइक बताते हैं, गंधी वादी बताते हैं, लोगतंतर की दुषाई देते हैं, आज वोई लोगतंतर की अत्या करें। राज्जस्तान का पहला खेल उस्विदाले 2012 में यही गयलो सरकार थी। इन्हों नहीं गोशना की थी। कि ये खेल उसे दले जुंजुनों में खुलेगा दो हजार वारा से लेके दो हजार बाइस चल गाए दस साल हो गए एक एड तक लिए लगी है सगलब है नराम रम्मा उन्थरुद देसिपतर का रवी खबर लोग चैनल पुर थारु बुद बुद स्वागत है बेरोजगारी अई पूरी इ मुद्धा पर की जो फिलहाल परदेश बरमा जो चाल रे हो है बन लेके और रोजगार की जो समस्षाई को के समाधान है जो निकाल लो जाना चाहिए जो सरकार चुनी जाहीं बन की तरीका का परियास करें जाना चाहिए हर एक मुद्धा पर बात करने के लिए आज आपने साथ सुभाज जाकट बैसा भी जो लगातार युवाओं का साथ में जुड़ा रहे हैं बाकि कोई भी मांग है बिन लेके लगातार जो परदर्सन करे हैं कोई भी आजल उनकी बात कर लें तो बिकमान लगातार है जो जुड़ा रहे हैं वर्तमार में अगर बात करी जा है तो एस एफाई परदेशा देख जो ही तो बातचित कर से यह बुद्धा पर बंका कि के विचार बेराखे हैं और के बदलाओ है जो आकमान देखने चाहो हैं बैशाब नमस्कार नमस्कार जी नमस्कार बैशाब खबर लोग चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत दन्यवाद आपका जी अज बेरोजगारी के अगर बात करी जा है तो इस समस्य को समाधान थितारियोरू की तरीकें देखो देखो सबसे पहले तो आपके चैनल के लिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि आप यूआओ की बातों को विद्यार्थी को लगातार उठते रहें अपने चैनल के माध्यम से और जिस प्रकार का आपका सवाल है कि बेरोजगारी के मुद्दे के उपर क्या सरकार को की हो उन तमाम जो भी हमारे एक्जाम होते हैं उनके अंदर पेपर लीक प्रकार्ण सामाने सी यह बात है कि हर बार पेपर लीक होता है लोग पेपर चुरा लेते हैं और इसके अंदर बड़ा स्थर के उपर ब्रेश्चाचार है लोग पैसे देखकर नोक्री लगना चाहते और जो युवा जो बेरोजगार अपनी मैनत करके अपने अर्मान रखते हैं वो लोग कि हमारा उनका एक सपना है कि उनका सपना साकार होगा नहीं बढ़ती हैंगी वो नोकरी लगेंगे उनके घरवालों का सपना पूरा होगा लेकिन जिस परकार का हम प्रदेश के अंदर द एक्जाम होता है और एक्जाम से पहले घटना घटित होती है जो पेपर लेकर जो ट्रक आ रहा था उसके अंदर एक जो निर्दोश विक्ति है वो उसकी मोत हो जाती है सरकार उन तमाम बहुत को चुपाना चाहती है उसके बाद में स्टूडेंट फेडरस नोप इंडिया पहले ही दिन इस दिन पेपर वा था उसके बाद में हमने मांग किती कि यह पेपर लीक हुआ है पेपर आउट हुआ है इसको आउट करते हुए परिक्षा को उरद किया जाए हमारा विद्यारतियों का संगटन हम स्कूल और कोलेज के बाहर गेट के उपर यह मांग उठाते मजबुते यह साथ में विद्यारतियों के साथ में मांग करते हैं कि हमारी स्कूल के अंदर हमारी कोलेज में हमें पढ़ने के लिए टीचर चीए हम लोगों ने लगातार सरकार चीए मांग कि कि तीन साल के बाद में आप अड़्थी कम्प्लीट कर रहे हैं तो राजस्तान पर पर देश बरम रीट की बात करी जा रही है तो बिकमाइन ने पटवार की भरती की बात कर लाया एसाई की बात कर लाया यह भरती ही आखमान भी पेपर लीग को मामलों सामना आयो हो लेकिन अभी बंक की जांच के बंक एक रीट ने रद करके या फिर और जो बरती ही बंक के दबान का प्रियास करें जाएंगे बिलकुल सरकार उस तमाम मामलों को दबाने के लिए और आपके चैनल के माद्यम से कहना चाहते हैं कि सरकार जो अभी विधान सभासतर चल दा है इ और उनकी संपती कुरुक हो और जो लोग पेपर लेते हैं उन लोगों को आने वाली तमाम बरतियों के लिए डिस्क्वालिफाइग करें तब जाके कोई बात मनें और एक्जाम करवाएं जिससे हमारी यूवाओं का हमारी बिरोजगानों का सबना ना डूटे सरकार सिर्फ चाहती है कि वह सरकार कह रही है हमारी तीन साल बेनी साल रहे हमने बहुत सारे लोगों को नोकरियां दी लेके चोटा सा तंज हम सरकार पे कसना जाएं आपकी चनल के बादिन से कि रीट बढ़ती राजस्तान की स्कुलों के अंदर टिचर चीए मैं आपको बताया हूं साइड है उसके उपर सरकारी हाखड़े के नुसार भी आज पिछेतरह जार से ज़्यादा पद खाली है लेकिन सरकार फिर उन पदों को बढ़ने की और कोई कदम नहीं उठा रही है अभी मार्च अपरेल तक कितने पद और खाली हो जाएं कितने लोग और रिटार हो राजस्तान की सरकार की पॉलिशी को समस्का है और राजस्तान की सरकार के खिलाब निसी तोर पे अलग-अलग गुर्फों के अंदर अलग-अलग मोर्चों के अंदर सरकार के खिलाब आवाज राजस्तान का विवाब बुलंद कर रहा है हम राजस्तान की सरकार से आपके च सिंबा के अंदर एक्जाम करवाई किस परकार से राजस्तान के विवा को बेरोजगार को नौकरी मिले सरकार को ये पोलिशी बनाने चीए बिलकुल एक और सवाल सर मैं पूछनों चाहूंगो ये चीज़ पर जद रीट की एक्जाम आयोजित करवाई गई ही तो एक वीडियो जो लीक है और सरकार ने रद करनों पड़ रहे हैं तो के सरकार ये के जो कानून में की जो नियम बनावा है कि पंद्रा मिनेट भी अगर कोई लेट और जटा तक देखां कि बहुं स्टुडेंटाओं बात करी जा है तो बैसे पंद्रा मिनेटी बालेट ही और काफी रोई ह जो लीक हो रहे हैं यह जो परकिरिया है कि इमें भी सुधार की कुछ गुंजाइस लगे है बिलकुल जिस प्रकार से हम देखते हैं हमारे को लेज और रुष्व इदेले के अंदर जो एक्जाम आईजित होती है हर एक विद्यारती को पंद्रा मिनेट लेट तक इंटी दी लेकिन किसी भी क्योंकि हम देख रहे थे अलग अलग जिलों के सेंटर यहां से हुहां रख दियेगे हजारों किलोमेटर से लोग एक्जाम देने के आये थे और सरकार कहें ती है रिट का उत्सव है और निश्ची तोर पर पूरे प्रदेश के लोगों ने जो लोग हमारे प्रदेश के बहार के भी आपर एक्जाम देने हैं हम जिस चात्रावस में बेटके आज आज आपके हमारे बीच में बाचित हो रही है इस जगह पे जो हमारे साड़े साथ जार अब भेरतिकों यहां पर रोखा गया था दो दिन के लिए कितने लोगों ने कितना खर्चा कि अपने खुद के साधनों से लाखो रुपया करोड रुपया बरबाद हो गया राजस्तान के सरकार जो टेक्स का पैसा है आम गरीब मश्दूर किसान का पैसा है आम जनता का पैसा है उसको वेर्थ ना जाने दे सरकार मजबूती से अच्छी पोलीशी मनाए तक जानकरी मिल रही है कि आना लग कुछ 28 तारीक तक विदान सबा गहराओ को भी कुछ प्रोग्राम है तो उनसी के मुखे मांग ही और बिम लेके यूँआं की आउगा करनों चाहोगा और कुन सी के मांगा लेकर देखे हमारे संगठन SFI की द्वारा आने वाली एक मार्च को आज हमारा पहले का प्रोग्राम 28 फरवरी का था लेकिन आज हमारी दोपर को मिटिंग होई हमारे SFI स्टेट कमिटी ओनलाइन और उसमें तेवागी एक मार्च मंगलवार का दिन होगा तेज तारीकों बजट आएगा तेज तारीकों राजस्तान के विद्यारती और जवान राजस्तान की विदान सबागा गेराओं करेंगे और हमारा जो हक है वो हक हम सरकार से मांगेंगे और हम लड़कर हमारा हक सरकार से चीनेंगे क्योंकि हमें पता है हमारवारी में खावत भी हमारे कि अगर बच्चा रोता नहीं है तो उसकी मां भी उसको दूद नही बठा दे रही थी, लेकिन आप कहे रहे हैं कि सरकारी कारियालों में आपको चार गंटे काम करना होगा, तब हम आपको बेरोजगारी बठा देंगे. हम सरकार कारियालों के अंदर जब पद खा लिये, आप नई बढ़िती निकालें, लोगों को नोक्रियां दे और जो कर है तमाम लोगों को बिनाशत दे रोजगारी बधा दे इसी के साथ-साथ केAud 24 साथ नहीं मिल रही है ऑनको तुरम प्रवाशिट जारी की जाए और कुछी कर दो ले जिस सब्सक्राइब श्रकार भी जारी और राजस्तान सरकार भी कह रही है कि महा मारी आहिरू इसमें आप उनलाइन शिक्षा को लिए बढ़ावा दे हम राजस्तान की बात करें बहुगोली की दृष्टी से आज जैसर मेरबाड मेर डूंगरपूर बांशवड़ा पूरे ट्राइबल्स की बात करें ऐसे से गाओं भी हैं ऐसे से स सब्सक्राइब बात को मजबूती से पटल पे रखेंगे तमाम इद्धारतियों को सातरवति में ले तमाम जितने भी हमारी उपकर रहे हैं हम देखते हैंगे आज उस चिक्षा कितनी दूर विद्यारतियों से होती जा रही है आज पूरे राजस्तान में 300 गोवर्मेंट को लेजे हैं प्राइबेट दो जोहर सी जदा को लेजे हैं दो हजार सी जड़ा कोलेज हैं अगेले में शिकरो और जूजनी के लेगी बात करो तो यहां पर साड़े चार सो यूजी और पीजी कोलेज हैं प्राइबेट लेकिन आज इसे भी तैसिल मुखेले हैं पचासे पचास किलोमेटरों के लिए सटर सादर किलोमेटर विध्यार पर निके लिए सरकारी कोलेज नुर्ट को यही लो सविदाले को यहSeini कोषना किती कि है कि और में दो हजार हुआजस तक नहीं लगी है हम राजस्तान के विधान सभा गेराओं में मजबूती से जुन-जुनों में हमारा खेल विश्व विद्यले शुरू हो जिसे हमारे आसपास के खिलाडी हमारे प्रदेश के खिलाडी का डवलम्मेंट हो हमारे पड़ोशी स्टेट देख रहे हैं पंजाब हरियाना खेलों के हम कहते हैं के राजस्तान के कितना हमारे इंडिया के लिए खेलगा हमारे प्रदेश के खिलाडी और ऑप ज्छिट्र के मतर मैंकि-दूर्द की कि पूरे अप्रास्पति शिकर के दोरे करें लेकिन हम कहते हैं कि चैसे सेन्य अकेडमी का स्वाल रहा है कि पांस साल बीजेपी पांस साल को यह त्रेंड चलने वाड़ा नहीं है राजस्तान का नोजवान राजस्तान की आम जनता जागरूक हो रही है राजस्तान में महेंगाई का भी शुवाल है इसे रहे लेकिन हम प्लेटी राजस्तान की विद्धानसवा ने चल लोगार से अपना हग मांगेगे कि आप हमारा हग दीजिएगा अगर हग नहीं दोगे तो आने वाले समय में आपकी सरकार नहीं रहेगी बिल्कुल और यह जो मुद्दा की वगर बात करी जा है विकमान संव भुड़ा बड़ा मुद्दा की अगर बात करी तो खेल विश्व विद्य कि राजस्थान को आपनों एक मत्र पहलों खेल विश्व विद्याले जो सिरफ आज काग्जाम घूम रहे हैं सिरफ डोकुमेंटाम घूम रहे हैं और बिक अलावा अभी तक भी पर कोई आवाज ने उठानों एक सोचबालों विसे तो सोंबड़ो तो यह मानूं कि दस साल अगर होने जारी इर्भी का बाद में भी चुनावा का मान यह बिल्कुल भी मुद्दोकुन रख्यों जाए यह बी एक सोचबालों विसे हैं तो उमीद करां कि आनला चुनावा पर इम इस चीज़ पर भी जो द्यान दियो जागो इक अलाव मैं बहिसा बात करूं कि सुभ हम उनको में अपना आधिस मानते हैं उनको और निशी तोरब सेटर एज बगस तोरव हम चलने की कोशिज करते हैं हम भगत मेंने ऊसकते बागत सिंग का हम दो पर संट नहीं हो सकते बगात सिंह ने दीशाल की उमर में कितना धन किया इस पूरे वह इते जिस दिन 1930 में उनक उन्हों ने कहा कि बैरों को सुनाने के लिए धमाके की जुरुत होती है और राजस्तान की सरकार को सुनाने के लिए भी धमाके की जुरुत है और धमाका राजस्तान का हज़ारू हजार युवा नोजवान विद्यारती एक जुट होकर राजस्तान की विधान सबाके गेट प बंद कर दिया था गैलो सरकार ने का था हम सत्ता में आएंगे तो बाइस अज्जार वापस यह इसकुल डियोपन करेंगे करोड़ो अर्बो रुपे की संपती बिल्डिंगे आज जर जर आवस्ता के अंदर है अगर बाइस अज्जार इसकुल आज चालू होती उनमें कितना सबस्कति यह संस्ति जनता बेखूब इस बार हम आपके चेनल के मादम से आज ही ख Dakar होगी बेवस्ता परीवर्तन होगा ने लोग इनके खिलाब जो लोग चुनावी मेदान में होंगे उन लोगों को जिता कर हमारा प्रदेश का नोजवान विवा और यहां आम जंता उनको जिता कर बेजेगी और राजस्तान के अंदर विवस्ता परिवरतन होगा बिल्कुल एक सवाल और मैं आखरी सवाल यह पूछनों चांगो किसाना अंदुलन में भी काफी एक्टिव रिया हा किसाना अंदुलन के अगर बात करी जा है तो सरकार किसाना को जो मुद्धा हा आज यह लागयों जाकि बानने भी ठंडा वस्ताम जो डाल दिया गया हा और किसाना अंदुलन अपने आमेग अभूत पुर्व अंदुलन पूरे देश का इस देश की आजादी के चोतर साल का सबसे बड़ा आंदुलन जो तीन सो अची दिन तक चला और शांती प्रेडंग से चला देश की के अंदर सरकार ने इस आंदुलन को तोड़ने के लिए जा आसुगेश के गोले चोड़े और साथ सो सी जद्धा हमारे किसान साथी ने साथ देती उसके बाद में सरकार जुखी सरकार बेगफुट पे आई देश का प्रदान मंत्री जो कह रहा था कि मैं नहीं मानूंगा ये कानू ले कि आऊंगा जमीने कॉर्परेट्स कराणों को म कदलना पड़ा और आज सवाल हमारे सामने खड़े जो समझोता किया तक किसान अंदुल नहीं किया है आज हमारा सुख्ष किसान मोर्चा उत्र प्रदेश के अंदर जा रहा है कि भाजबा को रोको आप इन्होंने जूट बोला है किसान के साथ में और राजस्तान के सवाल ह हमारा सवाल है कि राजस्तान की कहलो सरकार कांगरे सरकार जमस्ताम एधीन का जो तातकाली के राश्टे देख्ष ता राहुल जी गंदी उन्होंने ऐसे गिने थे एक दो तीन च्यार पांचे साथ आठ नो दस दस दिन में किसानों का संपून करजा आज तक करजा माफ नही राजस्तान में जो पूरे देश में समझे अधा उत्पादन बाज लेका कहा होता है राजस्तान में एक केजी भी बाइस सो में नहीं खरिदा गया है बारा तेरा चोड़ा रुपे कि लो समझ सकते हैं MSP का सुछाल है हम जी सिक्षतर में बैटे हैं हमारे इस जुन जुनु करना चाहते हैं अपने आपको जो लोग जन्नाइक बताते हैं गंधिवादी बताते हैं लोगतंत्र की दुवाई देते हैं आज वही लोगतंत्र की अत्या करें देखा जब हमारे रीट के भेड़ती बैठे थे पद बढ़ाने की मांग को लेकर किस प्रकार से उनको अशिस्टेंट कमांडेर थे जो नक्ष्रीयों से लड़ते थे इंसे लड़ते थे उनको सोरी चक्र मिला वो सोरी चकर वो राजस्तान के अंदर जो ब्रश्चाचार जो बढ़तियों में धांद्ली हो रही है इससे दुख्यों कर उन्होंने अपनी बढ़ती से रीजाइं दिया और राजस्तान के नौजवानों के साथ में और लन्ना चाते थे उनके साथ में बच सुलुकी की और वो विधान सबा के उपर परदसन 14 तरीकों करने के गए थे उनकी कोलर पकड़ी जाती है एक सोरी चक्र वी जीता का तक सही है राजस्तान के अंदर लोकतंतर बच् उसने हमारे समीधान को जिन्दा किया है और निशित तोर के उपर हम आपके चैनल के मादिम से यह कहना चाते हैं अगर किसान बचेगा तब ही हमारा देश और प्रदेश बचेगा किसान नहीं बचेगा आने वाली पीडिया नहीं बचेगी बहुत माली हालत है लोगों की हा कि इसलिए बात कर लो जंता की बात करो महिंगा मुदा देख लो सारा पंटादार बेटा आए जटा तक देखां कि कोई भी मुदा पर अगर बात करें तो बहुत लंबी भाइस जो चेड़ी जास किया अभी जो देखो जाए कि अगर अगर अचल की बात करी जा है तो आपने पिछले काफी लंबर समय हो एक जो सेना भरती के अगर बात कर जाए को कि काफी जवान ही जो आपना सेना कमान कारिया रहे रहे थे लगातार जाकि युवां मिलो हो जो युवां त्यारी करें हैं बाऊ जूडो हो उपनों सी के मांग लेकि आभी जो मांग जो युवां के परियास जो कर जाएंगा कि जल्दी जल्दी जो सेना भरती है जो अधित करवाई जैंडेके अमारे विदान सभाग जो गिरा होगा उसकी प्रमुगम हमारी मांग होगी सेना भरती इसलिए मांगा हम जिस चेतर में बेटें ऐसे का वटेंचल में देश के अंदर आर्मी के सब्से ज़्यदा सेना के अंदर कोई हगर है तो वह जुन जुन सीकर और चुरूकार नोजमान है और पिछला परती दो जार गुनिस में वह था दो जार गुनिस के बाद में अब तक बढ़ती नहीं हुई है शिकर में बैटें दो साल पहले सेना बढ़ती हुई थी और जो प्रभाव से सरकार करवाएं से बात करें केंदर सरकार से बात करें से अधिकारें और तुर्ण फ्रभाव से पूरा लोगडाउन आपने कर दिया कि लोगडाउन अब नहीं है हमें पूरी छूड़ दे गई है सारा सब कुछ खुल चुका है सेना बढ़ती के लिए हमारे जजबा रखते हैं लड़ने का हमारे लोग डेश प्रेम से ओत्रोत है हमारे यहां के लोगों ने हज्ज़रों लोगों ने साधित दिये और आज भी दे रहे हैं अभी चोधा प्रवरिगी बात कर लें मारे बहुत खुझा जजबो लोग के सामने अपड़ी बात रखेंगे और शरकार के को सरकार के सामने अपड़ी बात रखेंगे और सरकार के कोशिज करेंगे सरगार बारी बात मानें नहीं मानेंगे विकलब हैं 2023 नज्टीक हैं सब समझते हैं विवास्ता प्रिवर्तन होगा राजस्ता में बहुत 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 धन्यवाद तो यह जो बातचीत करी आपने साथ फिलहाल जो सफाई डाजस्तान परदेशा अदेख सुबाजी जाखड़ा काफी मुद्दा हाब आपर डिस्कस करें कि के आंको जो समाधान के निकलनों चाहे और आंको भी बहुत बड़ो परदर्शन जो 28 फरवरेन होना लो हो लेकिन अभी बिन पोस्पोन करके हैं जो एक मार्च को जो कि सरकार जो बजट लाओगी भी बजट में अगर कोई यूवां की मांगन मुखे रूपू नहीं रखी जागी यूवां की जो समधान नहीं किरो जागो तो एक बहुत बड़ो आंदोलना जो करें जागो एक अलावा भी काफी जो मुद्दा हाबां पर भी डिसकस करें और